Eighth class English. बच्चों, आठवां पार्ट का जो शेष पार्ट बचा हुआ था वही उसी को आज पढ़ाएंगे। The woman thanked him, the woman वो महिला थैंक्ड हिम उसे धन्यवाद दी। Vali took one of the jaws, Vali took Vali ले लिया वन ऑफ द जाज एक जबड़े को ऑफ द गेंट राक्षस के, विद हिम अपने साथ, एंड वेंट और चल दिया, in search of the ghost भूत की तलाश में, भूत की खोज में। The king of that area उस क्षेत्र का राजा, सेंट वर्ल्ड ढिंढोरा पिटवाया, दैट की whoever killed the giant जो राक्षस को मार देगा, could marry his daughter उसके पुत्री के साथ विवाह कर सकता है। Vali went to the king, Vali राजा के पास गया, नैरेटेड और बताया द होल स्टोरी संपूर्ण कहानी। द किंग रिफ्यूज्ड राजा इनकार कर दिया, टू बिलीव हिम उस पर विश्वास करने से। वली शोड हिम वली ने उसे दिखाया, द जा जा माने जबड़ा। The king was very much pleased राजा बहुत प्रसन्न था ऑन हिज ब्रेवरी उसकी बहादुरी पर। फिर से इस पैराग्राफ का अर्थ, the woman thanked him वो महिला उसे धन्यवाद दी। वली टुक वली ले लिया वन ऑफ द जाज एक जबड़े को ऑफ द गैंट राक्षस के, विद हिम अपने साथ, एंड वेंट और चल दिया चला गया, in search of the ghost भूत की तलाश में या भूत की खोज में। The king of that area उस क्षेत्र का राजा, सेंट वर्ल्ड ढिंढोरा पिटवाया दैट की whoever killed the giant जो राक्षस को मारेगा, could marry विवाह कर सकता है, his daughter उसकी पुत्री से। Vali went to the king Vali राजा के पास गया, एंड नरेटेड और बताया द होल स्टोरी संपूर्ण कहानी। द किंग रिफ्यूज्ड राजा इनकार कर दिया, मना कर दिया, टू बिलीव हिम उस पर विश्वास करने से। Vali showed him the jaw, Vali showed Vali ने दिखाया, हिम उसको, द जा, जा माने जबड़ा। The king was very much pleased राजा अत्यधिक प्रसन्न था ऑन हिज ब्रेवरी उसकी बहादुरी पर। वली मैरिड वली शादी कर लिया द प्रिंसेस राजकुमारी से, एंड टोल्ड हर और उसे बताया ऑल सब कुछ, अबाउट हिमसेल्फ अपने विषय में, एंड द घोस्ट और भूत के विषय में। द प्रिंसेस राजकुमारी रोट लिख दी ऑन हिज बैक उसकी पीठ पर, दैट की वेयर एवर ही गो जहां वह जाता है, ही शुड बी वेलकम उसका स्वागत होना चाहिए। Vali left the palace Vali महल छोड़ दिया, एंड रीच्ड और पहुंच गया ए ड्रेडफुल फॉरेस्ट एक भयानक जंगल में। ही सा उसने देखा, ए केव एक गुफा, एंड वेंट इनसाइड और अंदर चला गया।
This was the cave of the ghost's parents. This was the cave, यह गुफा था, ऑफ द घोस्ट्स पेरेंट्स, भूत के माता पिता का। दे वेलकम्ड हिम, उन्होंने उसका स्वागत किया, थिंकिंग, विचार करते हुए, दैट की वली वाज दियर ग्रैंडसन, वली उसका पौत्र था। द घोस्ट्स, भूत का, हु किल्ड, जिसने मार दिया था, वलीज ब्रदर्स, वली के भाई को। लाइफ वाज हिडन, जीवन छिपा था इन हिज पेरेंट्स लाइफ, उसके माता पिता के जीवन में। सो इसलिए घोस्ट वाज आल्सो किल्ड, भूत भी मारा गया। व्हेन, जब वली किल्ड घोस्ट्स पेरेंट्स, वली भूत के माता पिता को मार दिया। Wali found his parents eyes, Wali found, Wali पाया हिज पेरेंट्स आइज, अपने माता पिता की आंख को, इन द कॉर्नर, कोने में, ऑफ द केव, गुफा के। ही टुक द आइज, उसने आँखों को ले लिया, एंड गेव देम, और उसे उन्हें दे दिया, टू हिज पेरेंट्स, अपने माता पिता को। ही ब्राट, वो ले गया, हिज पेरेंट्स, अपने माता पिता को, टू द पैलेस, महल में, एंड लिव्ड हैप्पीली देयर, और वहाँ प्रसन्नता से रहने लगे, विद हिज वाइफ, अपनी पत्नी के साथ, एंड पेरेंट्स, और माता पिता के साथ। फिर से इस पैराग्राफ का अर्थ एक बार। वली मैरिड, वली ने शादी कर लिया, विवाह कर लिया, द प्रिंसेस, राजकुमारी के साथ, एंड टोल्ड हर, और उसे बताया, आल आल माने सब, अबाउट हिमसेल्फ, अपने विषय में, एंड द घोस्ट, और भूत के विषय में। द प्रिंसेस, राजकुमारी, रोट ऑन हिज बैक, उसके पीठ पर लिख दी दैट की वेयर एवर ही गोज, जहाँ वह जाता है, ही शुड बी वेलकम, उसका स्वागत होना चाहिए। वली लेफ्ट द पैलेस, वली महल छोड़ दिया, एंड रीच्ड, और पहुंच गया, ए ड्रेडफुल फॉरेस्ट, एक भयानक जंगल में। ही सा ए केव, उसने एक गुफा देखा, एंड वेंट, और गया, इनसाइड, अंदर। This was the cave of the ghost's parents, this was the cave of the ghost's parents, ये भूत के माता पिता का गुफा था। दे वेलकम्ड हिम, वे लोग उनका स्वागत किए, थिंकिंग, सोचते हुए, दैट की वली वाज दियर ग्रैंडसन, वली उनका पौत्र था। द घोस्ट्स, भूत का, हु किल्ड वलीज ब्रदर्स, जो वली के भाई को मारा था। लाइफ वाज हिडन, भूत का जीवन छिपा था, इन हिज पेरेंट्स लाइफ, उसके माता पिता के जीवन में। सो इसलिए घोस्ट वाज आल्सो किल्ड, भूत भी मारा गया, व्हेन, जब वली किल्ड घोस्ट्स पेरेंट्स, वली भूत के माता पिता को मारा। Wali found his parents eyes, Wali अपने माता पिता की आंखों को पा गया, in the corner of the cave, गुफा के कोने में। ही टुक द आइज, उसने आँखों, ही टुक the eyes, उसने आंखें ले लिया, एंड गेव देम, और उसने उन्हें दिया, टू हिज पेरेंट्स, अपने माता पिता को। ही ब्राट, वो लाया, हिज पेरेंट्स, अपने माता पिता को, टू द पैलेस, महल में, एंड लिव्ड, और रहने लगा, हैप्पीली देयर, वहाँ प्रसन्नतापूर्वक, विद हिज वाइफ, अपनी पत्नी के साथ, एंड पेरेंट्स, और माता पिता के साथ। ये पाठ आज समाप्त हो गया। फिर अगला पाठ नेक्स्ट दिन आपको पढ़ाया जाएगा।